नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहद ही महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां आए आज हम सभी जानते हैं इन वजहों से होता है गठिया रोग चार तरह का होता है गठिया इसको जड़ से खत्म करने का बहुत से लोगों में पाया जा रहा है हमारे शरीर के जोड़ों में दर्ध होता है गठिया के पीछे यूरिक एसीड की बड़ी भूमिका रहती है इसमें हमारे शरीर में यूरिक एसीड की मातरा बढ़ जाती है यूरिक एसीड के कण घुटनों एवं अन्य जोड़ों में जमा हो जाते हैं जोडों में दर्द से रोगी का बुरा हाल रहता है इस रोग में रात को जोडों का दर्द बढ़ता है और सुबह अकड़न महसूस होती है इसकी पहचान होने पर इसका जल्दी ही इलाज कराना चाहिए अन्यथा जोडों को बड़ा नुकसान हो सकता है हम यहाँ पर गठिया के अचुक घरेलू उपाय बता रहे हैं जिससे आप अपनी देखबाल खुद घर बैठे कर सकते हैं मनुश्यों के शरीर के कई भाग होते हैं तथा उम्र के अनुसार गठिया रोग कई प्रकार का होता रहता है रुमेट टाइड अर्थराइटिस जिहां इस गठिया रोग के कारण छोटी उंगलियों के जोड जैसे उंगलियां कोहनियां कलाईयों घुटनों टकनों इत्यादी में दर्ध होने लगता है तथा इन अंगों में अकडन हो जाती है हड्यों के जोडों में सुजन आजाने के कारण उपस्थीतियां तो शतिग्रस्त हो ही जाती है तथा इसके साथ में जो मांसपेशियां कंडराएं तथा कोशिकाएं होती हैं उनमें विक्रितियां उत्पन हो जाती है जिसके कारण रोगी व्यक्ति में विकलांग पंजय सी समस्या हो जाती है यह रोग पुरुशों से अधिक महिलाओं को होता है इसके अलबा जानते हैं आश्टियो अर्थराइटिस इस प्रकार का गठिया रोग उम्र के बढ़ने के साथ होने वाला एक समानिय रोग है जो हड्डियों के जोणों के घिस जाने के कारण होता है इस र होता है इसके अलावा गाउटी अर्थराइटिस इस गठिया रोग के हो जाने के कारण पैर के पंजों में बहुत तेज दर्द होता है और यह दर्द इतना अधिक होता है कि पंजों को हलके से छूने पर रोगी अपना पंजा एक ओर को हटा लेता है जब यह रोग अधिक तो इससे संबंधित हड़ियां धीरे धीरे शतिग्रस्त होने लगती हैं जिसके कारण व्यक्ति में विकलांगता उत्पन होती जाती है गाउट गठिया रोग से पीडित लगभग तेन प्रतिशत रोगी पथरी रोग के शिकार यानि की पथरी रोग के शिकार रोगी हो ही ज तथा अकडन हो जाती है इन सभी गठिया रोगों की पहचान जान लीजे इन रोगों के कारण हड्यों के जोड़ों के पास तेजदर्द सूजन तथा अकडन हो जाती है जब मौसम में बदलाव होता है तो इस रोग के कारण और भी तेजदर्द होना शुरू हो जाता है तथ दवाईयों का सेवन करने के कारण भी गठिया रोग हो सकता है शरम तथा वियायाम की कमी होने के कारण भी हो सकता है शरीर में कबजे तथा गैस बनाने वाले पदार्थों का खाने में अधिक सेवन करने के कारण भी गठिया रोग हो सकता है जैसे मेर्च मसाले नमक दाल इसक एक शोद में कहा गया है कि चिकित्सकों नाश्ते से पहले एक बड़ा चमच शहद और आधा छोटा चमच दालचीनी के पाउडर का मिश्रन गर्म पानी के साथ दिया इस प्रियोग से किवल एक हफ्ते में 30 प्रतिर्शत रोगी गठिया के दर्द से मुक्त हो गए एक महिने क प्रियोग से जो रोगी गठिया की वजह से चलने फिरने में असमर्थ हो गए थे वे भी चलने फिरने लायक हो गए पारिजात पेंड के पांच पत्ते तोड़के पत्थर में पीछ लें और चटनी बनाए फिर एक गलास पानी में इतना गर्म करें इसको कि पानी आधा हो फिर इसको ठंडा करके पीना है आपको 20-20 साल पुराना गठिया का दर्द भी इससे दूर हो जाता है यह उपाय लगातार कुछ महिनों तक करने से गठिया का खात्मा हो जाता है आपको गठिया से पूरी तरह से आराम मिल सकता है बस निरंतरता के साथ यह प्रयोग आपको कर अगर घुटों और जोडों के दर्द में किसी भी प्रकार की दवा से अराम न मिलता हो तो ऐसे लोग हार सिंगार यानि की पारिजात पेंड के 10-12 पत्तों को पत्थर पे कूट कर एक ग्लास पानी में उबालें जब पानी एक चोथाई बच जाए तो बिना च्छाने ही ठं जाएगी अगर कुछ कमी रह जाए तो फिर एक महिने का अंतर दे करके फिर से नब्बे दिन तक इसी क्रम को दोहराएं निश्चित लाव की प्राप्ति आपको होगी बस नब्बे दिनों तक ही प्रयोग करते रहें लहसुन की 10 कलियों को 100 ग्राम पानी एवं 100 ग्राम दू स्थाई रूप से छुटकारा मिलता है एक चमच मेथी बीज रात भर साफ पानी में लगने दें या गलने दें इससे सुवह पानी निकाल दें और मेथी के बीज अच्छी तरह से चबा चबा करके खाएं मेथी बीज की गर्मता सीर मानी जाती है यह गुन जोडों के करने में काफे मदद करता है गठिया के रोगी चार से छे लीटर पानी पीने की आदट डालने तो उनको फायदा होगा इससे ज्यादा पेशाब होगा और अधिक से अधिक विजातिय पदार्थ और यूरिक एसीड बाहर निकलते रहेंगे बोडी से एक बड़ा चमच सरसो के तेल में लहसुन की तीन-चार कूली पीस कर डाल दें इसे इतना गरम करें कि लहसुन भली परकार पक जाये फिर इसे आच से उतार कर मामूली गरम हालत में इससे जोडों की मालिश करने से दर्द में तुरंत रहत मिल जाती है प्रतिदी नारियल की गिरी के सेवन से भी जोडों को ताकत मिलती है प्रातकाल खाली पेट एक लहसुन की कली दही के साथ दो महिने तक लागा तार लेने से जोडों के दर्द में आशाती लाप्राप्त होता है। ओयल मिला करके सोने से पहले लेने से गठिया में बहुत लाप मिलता है। काली मिर्च को तील के तेल में जलने तक गर्म करें। उसके बाद धंधा होने पर उस तेल को मांस पेश्यों पर लगाएं दर्द में तुरंत आराम मिलेगा। गर्म गर्म बांधें इससे भी तुरंत लाप मिलता है। गर्म के साथ पीस कर मिला लें फिर इसे अरंड के तेल में भून करके शीशी में भर लें। इसे एक चमच पानी के साथ दिन में दो बार लेने से गठिया में आशातित लाप प्राप्त होता है। सोट का एक चमच पावडर का नित्य सेवन गठिया में बहुत लाप दायक होता है। इसले करना ही चाहिए पत्तेदार सब्जियों का रस भी बहुत लाप दायक होता है। पत्ता गोवी, पालक, सफेद, पेठा, इत्यादी के रस को प्रती दिन पिना चाहिए और फिर उपवास रखना चाहिए। निम्बू, अनानास, आवला तथा संत्रे का रस पीकर उपवास रखने से भी गठिया रोग में बहुत अधिक लाप होता है। इस रोग से पिडित रोगी को कुछ सबताह तक बिना पका हुआ भोजन करना चाहिए, यानि कि कच्चे फल और सबजियों पर जीवन व्यतित करना चाहिए। कुछ दिन तक गठिया रोग से पिडित रोगी को मौसम के अनुसार फल तथा सलाद और हरी सबजियों का रस पीना चाहिए, इससे भी काफी लाप होता है। इस रोग से पिडित रोगी यदि प्रती दिन नारियल का पानी पियें तो उसे बहुत अधिक लाप होता है। इस रोग से पिडित रोगी को अपने भोजन में दाल, दही, दूद, तली, भूनी, चीजें तथा चीनी का सेवन नहीं करना चाहिए। इस रोग से पिडित रोगी को पानी अधिक से अधिक मात्रा में पीना चाहिए, गठिया रोग से पिडित रोगी को रात के समय में तामबे के बरतन में पानी रखना चाहिए, इस पानी को सुबह उट कर पीने से गठिया रोग ठीक हो जाता है, काफी हद तक और लाव तथा तीलों से बने हुए लड़ों का सेवन करे तो उसे यह रोग कुछ दिनों में कंट्रोल कर सकता है इस रोग से पिडित रोगी को अधरक तथा तुलसी का रस हलके गरम पानी में डाल करके पीना चाहिए यह रोगी के लिए बहुत अधिकलाफ दायक होता है इस रोग से पिडित रोगी को सब्ताह में एक बार उपवास आवस्य करना चाहिए गठिया रोग से पिडित रोगी यदि प्रती दिन सुबह के समय में लगभग 240 मिले लिटर सुर्य तप्त द्वारा बनाया गया हरी बोटल का पानी पिये और गठिया रोग से प्रभावित भाग पर इस जल को लगाए तो उसका यह रोग कुछी दिनों में ठीक हो जाता है इस रोग से पिडित रोगी को सुर्य की रोष्णी में आने पर शरीर की प्रती दिन कम से कम 10 मिनद तक सिकाई करनी चाहिए क्योंकि सुर्य की केड़ों में लाल रोष्णी इस रोग को बहुत जल्द करके अपने पेट की सभाई करनी चाहिए और फिर प्राकृतिक चिकित्सा से उपचार कराना चाहिए गठिया रोग से पिडित रोगी को कटी स्नान, मेहन नस्नान धूपस्नान तथा भाःपस्नान करना चाहिए और इसके बाद शरीर पर सूखा घरशन स्नान, यानि कि सू प्रति दिन योग नेद्रा करने से गठिया के रोगी को बहुत अधिकलाव मिलता है। इस रोग की वजह से जो दर्द होता है वह कम हो जाता है। प्रति दिन करने से गठिया रोग में काफी आराम मिलता है और पीडित ठीक होने लग जाता है। के लिए कई आसान से तरीके हैं जिन्हें प्रति दिन करने से गठिया रोग जल्दी ही ठीक हो जाता है। आसान टिप्स इस प्रकार से हैं जान लिजे ये आसन है कुछ एक जिन आसनों को करना बहुत फायदेमंद रहता है। पदमासन, वजरासन, उज्जयाई, सुर्यभेदी, प्रानायाम, भस्त्रिका, नाडिशोथन, सिध्धासन, गुमुखासन, गुरक्षासन, सिंहासन, तथा भुजंगासन, इत्यादी ये सारे आसन हैं जो बहुत लाफकारी होते हैं। ये उपाया आजमाने से पहले आप अपने डॉक्टर से इसके बारे में जानकारी लेकर और भी अच्छे से समझ लें और फिर घर बैठे इसका इलाज आप कर सकते हैं। क्योंकि एक बार समझना बहुत जरूरी होता है, किसी भी कारी को जब आप नहीं जानते हैं तो उसे करने के लिए आपको अच्छे चिकित सक्क्या गुनी की सलाह जरूर लेनी चाहिए बहुत जरूरी होता है।